हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हैंड का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, अपने हैंड की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो फिंगर्स यहाँ पर मीडियम लेंथ में, बहुत ज्यादा लंबाई में फिंगर्स यहाँ पर नजर नहीं आ रही और फिंगर्स की थिकनेस काफी अच्छी है। यहाँ पर फिंगर्स का थिक होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफी अच्छा रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिंगर्स काफी थिक है इन एरिया से और फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाएं अगर सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हों तो ऐसे नेटिव बहुत ही मिलनसार स्वभाव के होते हैं, दूसरों के साथ बहुत ही तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। तो ओवरऑल फिंगर्स यहाँ पर बेस फैलेंजेस से काफी पॉजिटिव नजर आ रही है। अगर हम फिंगर्स की लंबाई की बात करें तो मीडियम लेंथ में है फिंगर्स और शनि फिंगर की लंबाई काफी अच्छी नजर आ रही है। यह जो फिंगर है शनि फिंगर कहलाती है। यह फिंगर अगर अच्छी लेंथ में हो, थिकनेस में भी स्ट्रांग हो तो ऐसे नेटिव काफी मेहनती नेचर के होते हैं और लाइफ में अपनी इसी क्वालिटी की वजह से काफी अच्छी प्रोग्रेस पाने में कामयाब रहते हैं। ऐसे नेटिव हार्डवर्किंग होने के साथ साथ डिसिप्लिन को फॉलो करने वाले भी होते हैं। और अगर देखा जाए इनकी इंडेक्स फिंगर को, इंडेक्स फिंगर यानी कि गुरु की फिंगर और यह जो फिंगर है इसको सूर्य की फिंगर कहते हैं, दोनों की लंबाई में यहाँ पर ज्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों फिंगर्स लगभग एक समान नजर आ रही हैं। इंडेक्स फिंगर का अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज रहने वाली हैं। ऐसे नेटिव को फैमिली की तरफ से काफी अच्छा सुख मिल पाता है जब यह फिंगर स्ट्रांग हो और बृहस्पति माउंट भी अच्छा हो, लीडरशिप क्वालिटीज अच्छी रहती हैं। ऐसे नेटिव काफी स्पिरिचुअल माइंडेड हो जाते हैं। जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती है स्पिरिचुअलिटी का लेवल भी इनका बढ़ता जाता है। और अगर हम बात करें सूर्य फिंगर की, सूर्य फिंगर अगर अच्छी लंबाई में हो और लगभग इस फिंगर के बृहस्पति फिंगर के इक्वल पहुंचती हुई नजर आए तो ऐसे नेटिव का एक अच्छा सोशल सर्कल भी रहता है और ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिविटी और आर्ट और आर्टिस्टिक वाली क्वालिटीज नेटिव के भीतर रहती हैं। ऐसे व्यक्ति काफी क्रिएटिव माइंडेड होते हैं और यहाँ पर अगर यह फिंगर ज्यादा लंबाई में हो तो थोड़ी सी एडवेंचरस नेचर भी नेटिव की रहती है, थोड़ी सी रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की हो सकती है। अगर हम बात करें इनकी मरकरी फिंगर की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मरकरी फिंगर हल्की सी लो सेट हो रही है, यहाँ पर नीचे की तरफ सेट है और फिंगर की लंबाई जो है यहाँ पर सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंस से नीचे रह रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव की नेचर थोड़ी सी शाई रहने की संभावनाएं भी रहती हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नजर नहीं आ रही। कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे होते हैं ऐसे नेटिव के जिनकी यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुंच जाए तो ऐसे नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स उतने ही ज्यादा शार्प हो जाते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी जिद्दी पर्सनैलिटी रहने की संभावनाएं भी नजर आ रही हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखोगे आपको इन दोनों फिंगर्स के बीच में एक गैप बनता हुआ नजर आएगा। अगर ये दोनों फिंगर्स अलग-अलग हों तो ऐसे व्यक्ति थोड़े से रिबिलियन होते हैं, अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं और लाइफ में किसी के दबाव में आकर रहना इन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं रहता। इसलिए थोड़ी सी जिद्दी पर्सनैलिटी इस तरह की फिंगर्स के गैप होने की वजह से देखी जा सकती है। और चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनके, इनकी सभी रेखाओं को भी। तो अगर मैं एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ करता हूं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें इन सभी माउंट्स को बहुत अच्छी स्पेस मिल पा रही है। थोड़ा सा मरकरी जो है लो सेट है, जिस वजह से थोड़ी सी शाई नेचर हो सकती है, लेकिन कोई भी प्रॉब्लम इनके मरकरी माउंट में नजर नहीं आ रही। मरकरी माउंट को अगर इस एरिया को आप देखोगे तो यह एरिया आपको बिल्कुल क्लियर नजर आएगा। बहुत ज्यादा लंबी मरकरी रेखा यहाँ पर मौजूद नहीं है। मरकरी रेखा दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, इस एरिया से अगर कोई रेखा, जैसे यहाँ से कोई रेखा निकलकर इस तरफ बढ़ जाए, ऐसी कोई लंबी रेखा हाथ में मौजूद हो तो इसको बुध रेखा कहा जाता है, मरकरी लाइन या बिजनेस लाइन का नाम दिया जाता है। और जिनके हाथ पर ऐसी कोई लंबी रेखा मरकरी माउंट पर हो और यह फिंगर बहुत ज्यादा लंबाई में हो, ऐसे व्यक्ति बहुत बड़े बिजनेसमैन बन सकते हैं। इस तरह की काबिलियत उनके भीतर आ जाती है। तो यहाँ पर मरकरी रेखा का ना होना बिजनेस एक्यूमेन को थोड़ा सा वीक करता है, लेकिन बहुत ज्यादा दिक्कत भी नहीं रहेगी, क्योंकि आपको यहाँ पर एक सीधी खड़ी रेखा नजर आ रही होगी और कुछ बहुत ही हल्की सी एक रेखा यहाँ पर भी। इस तरह की रेखाएं इस एरिया पर हों तो भी व्यक्ति के बिजनेस करने की कैपेबिलिटी काफी अच्छी रहती है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग कैपेबिलिटी के लिए एक लंबी मरकरी रेखा का होना जरूरी होता है। अगर हम बात करें इनके सूर्य माउंट की, तो यह एरिया आप देख सकते हैं सूर्य माउंट का एरिया कहलाता है। बिल्कुल फ्लैट माउंट है, बहुत उभरा हुआ माउंट इसको हम नहीं कहेंगे। अगर कोई भी माउंट ऊपर की तरफ उठा हुआ हो, बाहर की तरफ बल्जिंग हो, उसको हम उभरा हुआ माउंट कहते हैं, और अगर वैसा माउंट हो तो उसके रिजल्ट्स और भी ज्यादा अच्छे होते हैं। यहाँ पर फ्लैट माउंट है, एक एवरेज लेवल का सोशल सर्कल इनका रहेगा और यहाँ पर बहुत ज्यादा लंबी सूर्य रेखा नजर नहीं आ रही। सूर्य रेखा दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, जिस तरह से इनके हाथ में यह एक रेखा नजर आ रही है जो शनि माउंट पर पहुंच रही है, इसको शनि रेखा कहते हैं। इसी तरह अगर यहाँ पर एक रेखा मौजूद हो, जैसे मैंने अभी ड्रॉ की है, इसको सूर्य रेखा कहा जाता है। और जिन लोगों के हाथ पर ऐसी लंबी सूर्य रेखा मौजूद होती है, ऐसे व्यक्ति पॉलिटिकल लीडर बन सकते हैं, बहुत अच्छा फेम सोसाइटी में पॉलिटिकल टाइप का फेम पा सकते हैं। तो यहाँ पर इस रेखा का ना होना, इस रेखा का अभाव होना इंडिकेट करता है कि बहुत ज्यादा यश और फेम यहाँ पर नहीं रहेगा। इस एरिया में आपको एक रेखा नजर आएगी। इस तरह की रेखा का होना लेटर एज में नेटिव को फायदा देता है और लेटर एज में काफी अच्छा नेम एंड फेम ऐसे व्यक्ति बनाने में कामयाब रहते हैं। एक बहुत ही छोटा सा कट आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पर। इस तरह का कट जब सूर्य और शनि दोनों माउंट्स के बीच में बनता है, इसको विद्या रेखा कहा जाता है। इस तरह की रेखा होने से ऐसे नेटिव की विजडम अच्छी रहती है, समझ बहुत होती है, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी होती है। साथ ही साथ अगर बृहस्पति भी अच्छा हो, जैसा यहाँ पर नजर आ रहा है, तो ऐसे व्यक्ति बहुत ही ज्ञानवान होते हैं और नॉलेज के मामले में काफी अच्छे रहते हैं। तो ये रेखा यहाँ पर छोटी सी आपको जो नजर आ रही है बहुत ही प्रभावशाली होती है और बहुत ही अच्छा लाभ इसका नेटिव को जरूर मिलता है। अब बात करते हैं कि शनि माउंट की। शनि माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर बहुत ज्यादा उठा हुआ शनि माउंट नहीं है। इसको हम बहुत वीक भी नहीं कहेंगे क्योंकि बहुत लंबी शनि रेखा इनके हाथ में है। थोड़ी सी मेहनत लाइफ में ज्यादा रहेगी, हार्डवर्क इनको करना पड़ेगा, लेकिन उस हार्डवर्क का फल भी इनको मिलेगा, जिसका कारण एक बहुत ही अच्छी नीट एंड क्लीन शनि रेखा इनके हाथ में होना है। आपको दिखाना चाहूंगा इनकी शनि रेखा किस तरह से यहाँ पर नजर आ रही है। बहुत ही स्ट्रांग और लंबी शनि रेखा इनके हाथ में यहाँ तक पहुंचती हुई। यह जो एक डीप कट लाइन आपको नजर आ रही है, इसको हम शनि रेखा या भाग्य रेखा कहते हैं। और इस भाग्य रेखा की सबसे अच्छी बात क्या है, यहाँ पर एक फिश का सिंबल बनता हुआ इन रेखाओं से, यह आपको मैं ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। कुछ इस तरह की रेखाओं से यहाँ पर एक फिश का सिंबल आपको बनता हुआ नजर आएगा और ऐसा कंप्लीट फिश का सिंबल इस एरिया में बन रहा है और एक लंबी भाग्य रेखा नजर आ रही है। इस तरह का चिन्ह जिनकी भी हथेली पर होता है, ऐसे व्यक्ति लाइफ में विदेश जरूर जाते हैं, फॉरेन ट्रैवल के चांसेस ऐसे व्यक्ति को मिलते हैं। लंबी दूरी की यात्राओं के साथ साथ अचानक धन लाभ होने की संभावनाएं बढ़ा देता है यह चिन्ह, और ऐसे नेटिव को इनहेरिटेड प्रॉपर्टी बड़े आसानी से मिल जाती है। अगर पुश्तैनी जमीन जायदाद है वो ऐसे नेटिव के हिस्से बड़ी आसानी से आ जाती है, और जिनके हाथ में यह चिन्ह होता है इन्हें वैसे भी अपनी लाइफ में सडन वेल्थ गेन्स होते रहते हैं। तो यह बहुत ही प्रभावशाली चिन्ह के तौर पे देखा जाता है। और साथ ही एक लंबी यहाँ पर या फेट लाइन नजर आ रही है, दोनों चीजें अगर इकट्ठे हाथ में हो तो ऐसे व्यक्ति धन के मामले में लकी रहते हैं, बेशक स्वभाव थोड़ा सा खर्चीला हो सकता है क्योंकि यहाँ पर मनी ट्रायंगल कंप्लीट नहीं बन पा रहा, स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल यहाँ पर फॉर्म नहीं हो रहा, लेकिन धन की कमी ऐसे व्यक्ति को नहीं होती। ऐसे नेटिव अपनी मेहनत से भी काफी अच्छा धन कमाने में कामयाब रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके बृहस्पति माउंट को। आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट का जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। बृहस्पति माउंट अगर उठा हुआ हो, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ ऊपर की तरफ उठा हुआ आपको माउंट नजर आएगा, तो ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले और सिंपैथेटिक टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। तो ये सभी चीजें बहुत बेहतर हो जाती हैं लाइफ में जब बृहस्पति माउंट अच्छा हो और बृहस्पति माउंट के ऊपर अगर कोई खड़ी रेखा मौजूद हो, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको बहुत ही बारीक ऐसी खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। ऐसी रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस का नाम दिया जाता है और ऐसी प्रोग्रेस लाइंस का हाथ में होना बहुत ही पॉजिटिव है। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में निरंतर प्रोग्रेस करते रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो सबसे पहले यहाँ पर एक मेजर लाइन आपको नजर आएगी जो हार्ट लाइन और माइंड लाइन दोनों की तरह यहाँ पर एक्ट कर रही है। इस तरह की रेखा को हम सिमियन लाइन कहते हैं। यह जो रेखा बिल्कुल एक क्रीज की तरह बन रही है, बिल्कुल हथेली के एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक आपको बनती नजर आएगी। नॉर्मली लोगों के हाथ में जो रेखा होती है वो कुछ इस तरह से होती है। आपको बताना चाहूंगा जो हार्ट लाइन होती है नॉर्मली वो कुछ इस तरह से यहाँ से शुरू होकर ऊपर की तरफ चलती है और जो माइंड लाइन होती है वो यहाँ से शुरू होकर इस तरह से नीचे की तरफ चलती है। ये दो रेखाएं नॉर्मल होती हैं, लेकिन अगर किसी व्यक्ति के हाथ में दोनों की बजाय एक स्ट्रॉन्ग सीधी लाइन बन जाए तो ऐसे व्यक्ति थोड़े जुनूनी होते हैं, वर्क अल्कोहलिक होते हैं और जिस काम को करने की धुन इन पे सवार हो जाती है उसको काम कर, उस काम को कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह की नेचर ऐसे व्यक्ति की बन जाती है, जिस वजह से कई बार मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं, एडजस्टमेंट करने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि वर्क अल्कोहलिक नेचर होने की वजह से ऐसे व्यक्ति अपनी फैमिली को पूरा समय नहीं दे पाते, जिस वजह से मैरिड लाइफ में थोड़ी सी दिक्कतें आना स्वाभाविक हो जाता है। ऐसे व्यक्ति जिनके हाथ में ये रेखा हो, इन्हें बैलेंस करना सीखना पड़ता है अपनी लाइफ में, किस तरह से अपनी प्रोफेशनल लाइफ और फैमिली लाइफ को एडजस्ट करना है वो चीज सीखने की जरूरत रहती है। ओवरऑल कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, हार्ट लाइन में कोई भी ऐसी नेगेटिव चीज नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट हार्ट लाइन और साथ साथ माइंड लाइन। तो अगर आप देखोगे तो एक हल्की सी एक इस तरह से रेखा आपको नीचे की तरफ चलती नजर आएगी, जो थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकाव को दर्शा रही है, थोड़ी ओवर इमेजिनेशन दे सकती है, थोड़ी एंग्जाइटी की प्रॉब्लम ऐसे व्यक्ति को हो सकती है जब इस तरह की झुकी हुई माइंड लाइन हाथ में मौजूद हो। ओवरऑल माइंड काफी शार्प रहता है ऐसे व्यक्ति के जिनके हाथ में लंबी मस्तिष्क रेखा हो और अपनी इन्हीं क्वालिटीज की वजह से लाइफ में अच्छी प्रोग्रेस पाने में भी कामयाब रहते हैं। यहाँ पर एक बहुत ही हल्का लेकिन एक बन, यहाँ पर एक मनी ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है। यह माइंड लाइन है, आपको यहाँ पर एक बहुत ही बारीक सी रेखा नजर आएगी। अगर ये और डीप कट हो जाती है तो यह माइंड जो मनी ट्रायंगल है कंप्लीट हो जाएगा। यह बहुत ही डीप कट लाइन है जो फेट लाइन है। और यह जो रेखा बहुत ही हल्की सी, अगर यह इस तरह से टच हो जाती है तो एक कंप्लीट मनी ट्रायंगल बन जाएगा, जिस वजह से जो मनी अकोमुलेशन है उसमें इन्हें काफी हेल्प मिलेगी। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। लाइफ की लाइन यहाँ पर हल्का सा बाहर की तरफ निकलती हुई नजर आ रही है। आपको दिखाना चाहूँगा ड्रॉ कर कर कुछ इस तरह की इनके हाथ में लाइन ऑफ लाइफ जो यहाँ पर इस फिश के ऊपर से बाहर की तरफ होती हुई। ऐसे नेटिव जिनके हाथ में इस तरह के चिन्ह हो, जैसे यहाँ पर यह फिश का सिंबल बन रहा है बिल्कुल इस एरिया में, और यह रेखा बाहर की तरफ निकल रही है, तो ऐसे व्यक्ति घर से दूर किसी दूसरी प्लेस पे जाकर सेटल हो जाते हैं। कई बार ऐसे व्यक्ति विदेश चले जाते हैं और वहां पर परमानेंटली सेटल हो जाते हैं, इस चीज की संभावनाएं रहती हैं। और यह जो रेखा है काफी अच्छी लेंथ में है, लगभग 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएं। और यह जो माउंट है काफी प्रोमिनेंट है। कुछ वरी लाइंस यहाँ पर मौजूद हैं जिस वजह से मैरिड लाइफ में थोड़ी डिस्टर्बेंस रह सकती है। अदरवाइज यह उभरा हुआ माउंट नेटिव को हर तरह की सुख सुविधाएं देता है, हर तरह की लग्जरी चीजें ऐसे नेटिव की लाइफ में जरूर रहती हैं। और अगर हम बात करें इनके चंद्र माउंट की, तो हल्का सा चंद्र माउंट यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत रह सकती है। अदरवाइज कोई मेजर इशू यहाँ पर इनका मून माउंट भी नहीं दर्शा रहा। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।